जै जिनेंद्र दर्शकों जब ये प्रवेश हुआ तो अवागड जैन समाज का बच्चा बच्चा खुशी से जोम उठा संपूर जैन समाज ने मिलकर पूज्य गुरुदेप भी एतिहासिक अगवानी की आचारी श्री ने भी इन भक्तों की गुरु पासना को देखते हुए अपना आशरवाद वातसल्य पूर्वक दिया पूजे गुरु देव तो है ही वातसल्य के धनी अपनी वातसल्य मई मुस्कान से गुरु देव न जाने कितनों को अपना भक्त बना लेते हैं और भक्त बनने के बाद सभी को भगवान महावीर के बताई मार्ग पर चलने का उपदेश देते हैं यही बात तो गुरुवर की भक्तों के दिलों में जगह बनाए रखती है और खास कर युवाओं पर तभी तो समाच के युवा गुरुवर के आने से इतने प्रसन्न थे कि हाथों में धर्मिद्वजा और जैकारे लगाते हुए गुरुदेव की भव्य अगवानी कर रहे थे मार्ग में जगह जगह कई सवभाग्यशाली गुरुभक्त परिवारों ने मुनिश्री का पाद प्रक्षालन एवं आर्तिकर महान पुन्यार जंकिया दर्शकू आपको बता दें कि ये एतिहासिक नगरी अवागड आचारे श्री के शिश्य मुनिश्री शिवदत्त सागर जी महराज की जन्मस्थली भी है झृट प्रक्षाल य करें कि यह लो हमेड़ noeg Вам कि जाता है ņपलीए, कि जात वाइ्ण Яहाओ पर भी जाता है कर दो तरंवे कर दोड़ी है, वाद के जोगाउ तरंवे कर दोड़ीकर, इस चाहिए, जालद के लिए में लादा दिए जुन सबढ़ी कर दोड़ा तवस्तर गुणे जालएं, तुरफे जालएं, तो नवादा कर दो दो हुआ कर दो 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 कर दो दो झाल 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 शाल जादे मिथ, द्यायक, बिल्जाव को मेनना, क्वाल प्यूकोम, लिए ओुम पजने ह्वाट काब्या क कि दो शां बेडने हो, ह्या हुआ को माईश साहा, कि दो खीलने है कि kole दे हूँ तस्यमों जाद कि उतल treaty जोो कि इन से वाận कि दो परे कि गज bree can कि मुठर बिए एक तो निए बागी कि अारवान अजिए बज्ग आपकर कि अपकर बाद के तीर, बाद कि लाद करोंगी हो, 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 हो… बहांख किसमी जइ लुछ के लिए के लग मेर के लुछ कर दोलिए इसलिए कर दोलिए गाइजी। कर दे ही चारओं से आप कि जैजियलाओ करे घया Whether Last कि अटक ऑड़ında कि अंटित एनने फिर सुड़ से एननने मीश्टार च्टार चेंगारी हम अंट बैडंगार मीश्टार क्विश्टार कि अंट अ उड़ कि अष्यों से नुटारी है विविदक शेत्रों में भ्रमन करती हुई मंगल प्रवेश की ये अद्भुत शुभायात्रा कारिक्रम स्थल पहुची और धार में सभा में परिवर्वेश जो सदियों तक रहेगा एक बार 2010 में सदियों परांतु पाद्याश्री का मंगल चात्रों मास हुआ था और आज पुने आचार स्रीवेश के रूप में हमारे मत्य हमारी नगरी में सजादो खुलसन का आज मेरे सरकार आए हैं संतों की बाड़ी मन से लगा रहे हैं और शिलिए यहां के चक्कर लगा रहे हैं अरे मो की निन कब तक सोते रहो गया वागण वासी हो तुम्हें चकाने सुन आचार स्रीवेश सागर रहे हैं जाकरे गुर्दापका तदो परांत मंगला चरण सेधर्म सभा आरंभुक्वी जिरिशिद्धांत सुपाठिका मुनिवरा रतनात्रिया राधिका पंचे ते परमेष्टिना प्रतिदिनं कुरेवन्त ते मंगलं कुरेवन्तुमें में मंगलं कुरिवंतुना मंगलं विद्यासागर वेश्वंद स्रमणं भक्त्यासदासंस्तुवे शरवोच्यम्यम्नंबिनम्रपर्यमं शरवार्त्षी दीप्रदं ज्यान ध्यान अपोविरत्य मुनिपं विश्वस्व्स्रयं साकारं स्रमनं विशाले हिर्दें सत्यम सिवं शुन्दरं बिद्या गुरू वंदनं बिद्या गुरू मंगलं सजादो घर को मंदिर सा गुरू भगवान आए है सजादो घर को मंदिर सा गुरू भगवान आए है कि कोई दीबा न कहता है कोई पागल समझता है कि टुंडला वाला की भक्ती को सिर्फ गुरू देव समझते हैं मैं तुमसे दूर कितना हूँ तुमसे पास कितने हो ये मेरा दिल समझता है कि तुमारा दिल समझता है मंगला चरन होने के बाद चित्र अना बरण एवं दीप प्रजवलन संपन्न किया गया कारिक्रम में आगे गुरु भक्तों ने आचारे श्री को शास्त्र भीट एवं पाद प्रक्षालन करने का महान स्वभाग्य प्रात किया इन सभी प्रियाओं के बाद पूर्जी मुनिश्री शिवदत्य सागर जी महराज ने सभा को संबोलित किया अभी लोग शर्चा कर रहे थे नगर गोरब नगर गोरब मेरे मन में बिचार आ रहा था कि मैं नगर गोबर था इन्होंने ही नगर गोरब बनाया है मैं एक तुक्छु प्राणी था यहीं की धरापड जर्मा था यहां के सभी लोग जैन अजैन अजैतर सभी लोग मुझे जानते हैं मैं नगर गोबर था मेरी कोई कीमत नहीं थी लेकिन गुरू की महिमा का पिर्वाब ऐसा होता है कि मुझे नगर गोरब इन्हीं ने बनाया है इनकी संभाब में जोड़दार तालिया बजाईए और मैं आप लोगों से यह कह रहा हूँ लोग बहुत साइब लोग कह रहे थे कि ऐसा हो रहा है ऐसा हो रहा है यह नगर इसलिए फैमस नहीं है कि यहां पर बहुत बदी नसिया है यह नगर इसलिए फैमस नहीं है कि यहां पर किला है यह नगर इसलिए फैमस नहीं है कि यहां बहुत बड़ा मार्केट है ये नगर इसलिए फैमस नहीं है कि यहां के लोग सब सुख संपन्न है अरी यहां का संपन्न ता इसलिए है कि इस नगर में ऐसे निर्बे सागर महराज ने आकर के इस नगर की काया कलब की है और आज भी लोगों के पृति वही आस्था धर्म जैन अजैन आदी में यहां से भी देख रहा था सब के पृतिवों आस्था थी जहां से प्रवेश किया है एफान लग नहीं रहा कि दो हजार बाईस है अपने मन में भक्ति की गंगा बहा कर देखो अभी महराज के रहे थे कैसा लगेगा तो अपने मन में भक्ति की गंगा बहा कर देखो अनुपम सुक मिलेगा जर आप प्रवचन सुन कर देखो अर इस सारे पाप धुल जाएंगे तुम्हारे एक बार संतों का स्वागत करके तो देखो इस संतों का स्वागत पाप धोने के लिए है संत इतनी लंबी यात्रा करके आये हैं आपने प्रक्छालन क्यों किया उनको चाय नास्ता नहीं कराया उनके पैर धलाए हैं क्यों धलाए हैं उसके पीछे बहुत बड़ा रीजन है क्योंकि नंगे पैर मसास जितने भी सित्य चेत्रे हैं ने 30 से चेत ने उन पेरों में यदी जूते चपल पेहन करके तुमने उस चेतर का इस परस किया तो तुम्हारा उस चेतर से कोई संबंद नहीं बना लेकिन हम एक सादू ऐसे हैं कि चारों धाम की यात्रा करके पचास जार किलोमीटर की यात्रा करके अवागड़ाए हैं तो ह चरण धोना तुमारे पाप को धोने के लिए हैं क्योंकि ये संत जब आते हैं नगर प्रवेश करते हैं तो समाज का सुधार करने के लिए करते हैं जब संत नगर में प्रवेश करते हैं तो तुमारे पुर्ण अर्जन के लिए करते हैं जब संत तुमारे नगर में आते हैं तो संसकारित होने के लिए आते हैं जब संत तुमारे नगर में प्रवेश करते हैं तो तुमारी संस्कृति और तुमारे परिवार को बचाने के लिए करते हैं और तुमारे आत्मा के कल्यान के लिए करते हैं आए एक बार नहीं, चौती बार आए है, यहां चौती बार आए है हमारे जो नगर के जो प्रधान जी है, क्या नाम से अपन धर्म पाल जी, महिस पाल जी, यह बार बार कल से बड़ाबर मेरे साथ चल रहे हैं, वो भी नंगे पहर चल रहे हैं, और ऐसे चल रहे हैं, और ऐसे बन गया हूँ, ऐसा उनको देख करके लगा मुझे उनके लिए बहुत-बहुत मेरा आशिर वाद है, और मैं कहूंगा, इस नगर में, सुन लो, जैसे कह रहते हैं हमारे महराज के हम गोबर हैं, ये गोबर नहीं समाज के रतन हैं, इस नगर के रतन हैं, रतन की पहचान जो ही करता है, तुम नहीं कर पाए, लेकिन मैंने कर ली, क्योंकि सुन लो, आप लोगे नोटों के पुझारी, मैंने तुम्हारा दिल देख लिया, अरे तुम इंसान में इंसान ना देख सके, मैंने सैतान में भगवान देख लिया, ये नोटों के पुझारी, मैंने तुम्हारा दिल देख लिया, तुमने इंसान में इंसान ना देख सके, मैंने सैतान में भगवान देख लिया जय जिनेंद्र